दोस्तों, आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि आप S B I net banking use करते हो, वह अगर किसी कारणवश आप अपनी S B I net banking का यूज़र नेम भूल गए हो तो उस यूज़र नेम को हम कैसे वापस सेट कर सकते हैं, यानी यूज़र नेम को हम वापस बना सकते हैं, यही हम आज के इस वीडियो में सीखेंगे। तो अगर आप भी अपना यूज़र नेम किसी कारणवश भूल गए हो तो मेरे इस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखें, वह बड़ी ही आसानी से अपना यूज़र नेम बनाए। तो बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। दोस्तों, अगर आप अपना यूज़र नेम भूल गए हैं तो उसके लिए आपको वापस बनाने के लिए सबसे पहले आपको जो है अपना गूगल या क्रोम ब्राउज़ को ओपन कर लेना है। वह ओपन करने के बाद आपको इसमें टाइप करना है S B I net banking, यानी हमारे को जो एस बी आई की नेट बैंकिंग की साइट होती है उसको ओपन करके वह उसमें इंटर होके ही हम अपना यूज़र नेम Reset कर सकेंगे। तो जैसे मैंने S B I net banking की साइट ओपन कर ली है और ओपन करने के बाद जो है ये है State Bank of India personal banking, इसके ऊपर मेरे को क्लिक कर देना है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जो कंटिन्यू टू लॉगिन वाला ऑप्शन है, कंटिन्यू टू लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं कंटिन्यू टू लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा तो इस तरह का ये जो है S B I net banking का पेज मेरे सामने खुल के आ जाएगा। अभी अगर हमारे को इसमें यूज़र नेम और पासवर्ड पता होता तो हम इसमें लॉगिन हो जाते, परंतु हमारे को तो यूज़र नेम पता ही नहीं है, तो हम यहाँ पर नए यूज़र नेम और पासवर्ड इन दोनों ऑप्शनों में कुछ ही नहीं भरेंगे। पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे और जो पेज के नीचे की तरफ एक ऑप्शन आपको दिखाई दे देगा फॉरगेट लॉगिन पासवर्ड, इस फॉरगेट लॉगिन पासवर्ड के ऊपर हम क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम फॉरगेट लॉगिन पासवर्ड के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये हमारे को एक न्यू पेज में लेके चला जाएगा। हम एक न्यू पेज में आ जाएंगे। इसमें लिखा हुआ है देखो फॉरगेट माई लॉगिन पासवर्ड, इसके आगे जो एरो दिया हुआ है इसके ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कई ऑप्शन शो कर देंगे। तो जैसे आप देख सकते हो कि इसमें forget my login password, forget user name, set login password, request under ID through SMS। तो हमारे को तो इसमें जो यूज़र नेम है अपना वो सेट करना है। तो इसमें हम जो सेकंड वाला ऑप्शन है फॉरगेट यूज़र नेम, इस फॉरगेट यूज़र नेम के ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। नीचे नेक्स्ट दिया हुआ है, इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इसमें नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये हमारे को एक न्यू टैब, एक न्यू पेज में लेकर चला जाएगा, जहां पर हमारे को कुछ बैंक से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो फिलअप करनी है। जैसे ये पेज आ गया तो इसमें सबसे पहले हमारे को अपना C I F number fill up करना है।
तो ये सी I F number आपको जो है आपकी जो पासबुक या बैंक स्टेटमेंट है उसमें आपको C I F number account number के ऊपर लिखा हुआ मिल जाएगा। और इसके बाद में हमारे को अपनी कंट्री जो है कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद में जो हमने बैंक में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड करवा रखा है वो यहाँ पर डाल देना है, क्योंकि उसमें हमारे को एक ओ टी पी आएगा और नीचे जो कैप्चा दिया हुआ है वो कैप्चा हमारे को डाल के और सबमिट कर देना। ये इतनी कार्रवाई हमारे को करनी है। जैसे ही हम ये कार्रवाई करेंगे हमारे पास एक ओ टी पी आ जाएगा। तो जैसे मैं ये पूरी इन्फॉर्मेशन फिलअप कर लेता हूँ और मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन फिलअप करके सबमिट किया तो सबमिट करते ही देखो मेरे सामने इस तरह का एक ऑप्शन आ गया। और जैसे ही मैंने ओ टी पी एंटर किया तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर लिखा हुआ आ गया login user name has been sent to your registered mobile number, login user name is ये। तो आपका ये यूज़र नेम आपके सामने शो हो जाएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को LIKE, SHARE व सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करें। Thank you.